भगवान वराह बोले, भद्रे, अब मैं प्रायश्चितों का तत्वपूर्वक वर्णन करता हूँ, तुम उसे सुनो। भक्त को चाहिए मंत्र विद्या की सहायता से यथावत सभी वस्तु मुझे व अन्य देवताओं को अर्पण करे। फिर आगे कहे जाने वाले मंत्र का उच्चारण करके दीवट का काष्ठ उठाना चाहिए। दीप काष्ठ का भूमि स्पर्श करना आवश्यक है। अतः जब तक वह पृथ्वी का स्पर्श ना करे, तब तक दीपक जलाना निषिद्ध है। दीपक जलाने के पश्चात हाथ धो लेने चाहिए। तत्पश्चात पुनः इष्ट देव के पास उपस्थित होकर सर्वप्रथम उनके चरणों की वंदना करनी चाहिए। फिर आगे कहे जाने वाले मंत्र भाव से भगवान जी को दंत धावन देना चाहिए। मंत्र का भाव इस प्रकार है, भगवान, प्रत्येक भुवन आपका स्वरूप है, आपके द्वारा सूर्य का तेज भी कुंठित रहता है। आप अनादि, अनंत और सर्वस्वरूप हैं, ये दंत धावन आप स्वीकार कीजिए। वसुंधरे, तुमसे जो कुछ कहा है, वह सब धर्म से निर्णीत है। श्री विग्रह के हाथ में दंत धावन देकर पुनः यथावत कर्म करना चाहिए। इष्ट देव के सिर से निर्माल्य उतार कर उसे स्वयं अपने सिर पर रखें। सुंदरी, इसके बाद जल से हाथ को शुद्ध करके मुख प्रक्षालन आदि कर्म करने चाहिए। फिर शुद्ध जल से इष्ट देवता के मुख का प्रक्षालन करें। सुंदरी, इस मंत्र, इसका मंत्र इस प्रकार है। इस मंत्र से पूजा करने के फल स्वरूप पूजक संसार से मुक्त हो जाता है। मंत्र का भाव ये है कि भगवान आत्म अर्थात विष्णु स्वरूप इस जल को ग्रहण करें। इसी जल द्वारा अन्य देवताओं ने भी सदा अपना मुख धोया है। फिर पंचरात्र मंत्र द्वारा सुंदर चंदन, धूप, दीप, नैवेद्य अर्पण करना चाहिए। इसके बाद हाथ में पुष्पांजलि लेकर ये प्रार्थना करें, भगवान आप भक्तों पर कृपा करने वाले हैं, आप नारायण को मेरा नमस्कार है। पुनः प्रार्थना करें, भगवान आपकी कृपा से मंत्र के जानने वाले यज्ञ करने में सफल होते हैं। प्राणियों की सृष्टि आपकी ही कृपा से होती है। माधवी, इस प्रकार प्रातःकाल उठकर फिर अन्य फूल हाथ में लेकर मुझमें श्रद्धा रखने वाला ज्ञानी पुरुष पवित्र होकर मुझ देवेश्वर की पूजा करे। संपूर्ण कार्य संपन्न हो जाने पर वह भूमि पर डंडे की भांति पड़कर साष्टांग प्रणाम करे और प्रार्थना करे, भगवान आप मुझ पर प्रसन्न हो जाइए। फिर सिर पर अंजलि रखकर इस प्रकार से प्रार्थना करनी चाहिए, भगवान शास्त्रों के प्रभाव से आपकी जानकारी प्राप्त हो जाने पर साधक की यदि आपको पाने की इच्छा और चेष्टा होती है तो आप उसे प्राप्त हो जाते हैं।
योगियों को भी आपकी कृपा से ही मुक्ति सुलभ हुई। अतः मैं भी आपके उपासना कार्य करने में संलग्न हो गया। आपकी शास्त्रीय आज्ञा का मैंने संपादन किया है, इससे आप मुझ पर प्रसन्न हो जाएँ। फिर मेरी भक्ति में संलग्न रहने वाला साधक पुरुष इस प्रकार शास्त्र की विधि का पालन कर कुछ देर तक मेरी प्रदक्षिणा करे। मेरा भक्त कोई भी क्रिया उतावलेपन से ना करे। इस प्रकार सभी कार्य संपन्न करके मेरी भक्ति में दृढ़ आस्था रखने वाला पुरुष घृत तथा तेल से मेरा अभ्यंजन करे। कार्य संपादन करने वाला मंत्रज्ञ व्यक्ति तेल, घृत आदि स्नेह पदार्थों की ओर लक्ष्य करके एकाग्रचित से इस प्रकार उच्चारण करे, लोकनाथ, प्रेम के साथ मैं स्निग्ध पदार्थ लेकर आपको अपने हाथ से अर्पण कर रहा हूँ। इसके फलस्वरूप संपूर्ण लोकों में मुझे आत्म सिद्धि प्राप्त हो। भगवान, आपको मेरा बारंबार नमस्कार है। मेरे मुख से जो अनुचित बात निकल गई हो उसे क्षमा कीजिए। इस प्रकार कहते हुए सर्वप्रथम मेरे मस्तक पर स्नेह पदार्थ, तेल या घी लगाना चाहिए। पहले उसे मेरे दाहिने अंग में लगाकर फिर बाएँ अंग में लगावें। इसके बाद पीठ में लगाकर कटी भाग में लगाने की विधि है। भद्रे, इसके पश्चात अपने व्रत में अटल रहने वाला पुरुष गाय के गोबर से भूमि का उपलेपन करे। भद्रे, गौ में द्वारा उपलेपन करते समय देखने तथा सुनने से प्राणी को जो पुण्य प्राप्त होता है उसे मैं कहता हूँ सुनो। साथ ही मैं अभ्यंजन करने का पुण्य भी सुनाता हूँ। उनकी जितनी बूंदें उस गौ में की पृथ्वी पर तथा इत्र तेल आदि की इष्ट देव के ऊपर गिरती हैं, उतने हज़ार वर्षों तक वे श्रद्धालु पुरुष स्वर्ग लोक में प्रतिष्ठा पाता है। इसके पश्चात उसे पुण्य आत्माओं के लोक प्राप्त होते हैं। इतना ही नहीं, इस प्रकार जो भी मेरे गात्रों में तेल अथवा घृत से अभ्यंजन करता है, वह एक एक कण की जितनी संख्याएँ होती हैं उतने हज़ार वर्षों तक स्वर्ग लोक में रहता है और मेरे उस लोक में उसकी महान प्रतिष्ठा होती है। भद्रे, आप जो सुगंधित वस्तुओं से बना हुआ अनुलेप मुझे प्रिय है उसे बताता हूँ, जिससे मेरे अंग तो शुद्ध होते ही हैं, मुझे प्रसन्नता भी प्राप्त होती है। कार्य संपादन करने वाला शास्त्र ज्ञानी पुरुष लोध, पीपर, मधु, महुआ, अश्वपर्ण तथा रोहिण एवं करकट आदि के चूर्ण को एकत्र करके उपलेपन बनावे तो मुझे अधिक प्रिय है। ये अनुलेपन अथवा अन्य अन्नों के चूर्ण द्वारा भी अनुलेपन बनाया जा सकता है। जिसके हाथों द्वारा मेरा अनुलेप होता है उस पर मैं बहुत प्रसन्न होता हूँ, क्योंकि ये अनुलेपन मेरे शरीर को बहुत सुख देने वाला है। अतः इसे अवश्य करना चाहिए। यदि मेरी भक्ति करने वाला परम सिद्धि चाहता है तो इस प्रकार अनुलेपन लगाकर मेरा स्नान कराए। इसके बाद आंवला और सुगंधित उत्तम पदार्थों को एकत्र करे और दृढ़व्रती पुरुष उससे मेरे संपूर्ण गात्रों को मिले।
तत्पश्चात जल का घड़ा लेकर इस आशय का मंत्र उच्चारण करे, भगवान, आप देवताओं के भी देवता, अनादि सर्वश्रेष्ठ पुरुष हैं, आपका स्वरूप अत्यंत शुद्ध है। व्यक्त रूप से पधार कर ये स्नान स्वीकार कीजिए। मेरे अनमार्ग का अनुसरण करने वाला पुरुष इस प्रकार कहकर मेरा स्नान करावे, घड़ा सोने अथवा चांदी का हो, यदि ये द्रव्य ना उपलब्ध हो सके तो कर्म का ज्ञान रखने वाला पुरुष मेरा तांबे के घड़े से स्नान करा सकता है। इस प्रकार सविधि कर्म से स्नान कराकर मंत्रों को पढ़ते हुए चंदन अर्पण करना चाहिए। मंत्रार्थ ये है, प्रभु, संपूर्ण गंधों से आपके मन में प्रसन्नता प्राप्त होती है। ये चंदन कई प्रकार के होते हैं, ये शास्त्र की सम्मति है। ये सभी देव आदि लोकों में उत्पन्न होते हैं, आपकी कृपा से सत्कार्यों में इसका उपयोग होता है। मैंने आपके अंगों में लगाने के लिए इस पवित्र चंदनों को प्रस्तुत किया है। भक्ति से संतुष्ट भगवान, आप इन्हें कृपा करके स्वीकार कीजिए। इस प्रकार चंदन आदि सुगंध युक्त पदार्थ है, माला आदि अर्पण करके पूजन करने का विधान है। कर्म में श्रद्धा रखने वाला कर्मशील पुरुष ऐसी अर्चना करके ये कहते हुए पुष्पांजलि दे। अच्युत, ये समय अनुसार जल में तथा स्थल में उत्पन्न होने वाले पवित्र पुष्प हैं। संसार से मेरा उद्धार हो जाए, इसलिए ये पुष्प आप स्वीकार कीजिए स्वीकार कीजिए। इस प्रकार मेरे भागवत संप्रदायोक्त विधि का पालन करते हुए मेरी अर्चना करने के पश्चात मुझे सुगंध द्रव्यों से बना हुआ धूप देना चाहिए। धूप से मुझे बहुत प्रेम है। इसके प्रदान से दाता के मातृ पितृकुल की आत्मा पवित्र हो जाती है। विधि के साथ धूप लेकर ये मंत्र पढ़ना चाहिए। मंत्र का भाव ये है, भगवान, ये दिव्य धूप बहुत से सुगंधित द्रव्यों से संपन्न है। इसमें वनस्पति का रस भी सम्मिलित है। जन्म मृत्यु से मुझे मोक्ष मिल जाए, इसलिए मैं आपको ये धूप निवेदित करता हूँ। आप इसे स्वीकार करने की कृपा कीजिए। भगवान, संपूर्ण देवताओं तथा प्राणियों के लिए शांति सुलभ हो। मैं भी सदा शांति से संपन्न रहूँ। ज्ञानियों की योग भाव में शांति से आप धूप ग्रहण करें। आपको मेरा नमस्कार है। जगत गुरु, आपके अतिरिक्त इस संसार सागर से मेरा उद्धार करने वाला दूसरा कोई नहीं है। इस प्रकार माला, चंदन और लेपन आदि सामग्रियों से पूजा करके रेशमी स्वच्छ वस्त्र जिसका कुछ भाग पीले रंग का हो, निवेदित करना चाहिए। ऐसी अभ्यर्चना करने के उपरांत सिर पर अंजलि बांधे हुए इस मंत्र का पाठ करें। मंत्र का भाव इस प्रकार है, संपूर्ण प्राणियों की रक्षा करने वाले भगवान आप पुरुषों में श्रेष्ठ हैं। लक्ष्मी आपके पास शोभा पाती है, आपका विग्रह आनंद में है। आप इस सब के रक्षक, रचयिता और अधिष्ठाता हैं। प्रभु, आप आदि पुरुष हैं, आपका रूप सरथा दुर्दर्श दुर्गे है। आपके दिव्य अंग को आच्छादित करने के लिए ये रेशमी वस्त्र जो कुछ पीले रंग से शोभित है, मनोहर है, मैं अर्पण करता हूँ, आप स्वीकार कीजिए।
देवी, फिर मुझे वस्त्रों से विभूषित कर हाथ में एक पुष्प लें और उससे आसन की कल्पना करके मुझे अर्पण करें। वस्त्र मेरे विग्रह के अनुसार होना चाहिए। पूजा करते समय प्रणव, धर्म एवं पुण्य में विचार से पूजन को संपन्न करना चाहिए। आसन अर्पण करने के मंत्र भाव ये हैं, भगवान, ये आसन बैठने योग्य आपकी प्रीति उत्पन्न करने वाला, प्राज्ञ की रक्षा में उपयुक्त, प्राणियों के लिए श्रेयोवय आपके योग्य एवं सत्य स्वरूप है, इसे आप ग्रहण कीजिए। इस प्रकार श्लाघ्य नैवेद्य आदि पदार्थों को अर्पण करके मेरे मार्ग का अनुसरण करने वाला पुरुष यथाशीघ्र कल्पित मुख प्रक्षालन देने के लिए उद्यत हो जाए। पुनः पवित्र होकर देवताओं के लिए स्तुति करे। आप सभी लोग भगवत परायण हो, फिर उत्तम जल लेकर अपनी शुद्धि करे। यो भगवान को नैवेद्य अर्पण करके शीश प्रसाद हटा दे। इसके उपरांत हाथ में तांबूल लेकर ये मंत्र पढ़े कि जगत प्रभु, ये तांबूल संपूर्ण सुगंध युक्त पदार्थों से संयुक्त है। देवताओं के लिए सम्यक प्रकार से ये अलंकार का कार्य देता है। आप इसे स्वीकार करें। साथ ही आपकी प्रतिमा के प्रभाव से हमारा भवन विशिष्ट हो जाए। भगवान, आपकी प्रसन्नता के लिए मैंने श्री मुख में ये श्रेष्ठ अलंकार अर्पण किया है। इससे मुख की शोभा बढ़ती है। अतः आप इसे ग्रहण करने की कृपा कीजिए। मेरा भक्त इन उपचारों से मेरी आराधना करे। इसके परिणाम स्वरूप वह सदा मेरे महान लोकों को प्राप्त करके वहाँ नित्य निवास करता है। पृथ्वी ने कहा, माधव, मैं आपके मुखारविंद से पूजन की विधि का श्रवण कर चुकी। निश्चय ही इस कर्म पूजा में संसार से मुक्ति दिलाने की सामर्थ्य है। भगवान, अब मैं आपसे आपकी पूजा विधि एवं द्रव्यों के विषय में कुछ जानना चाहती हूँ। आप इसे मुझे बतलाने की कृपा कीजिए। तो भगवान वराह बोले, वसुंधरे, जिस विधि से पूजा की वस्तु मुझको अर्पित करनी चाहिए, अब वह बताता हूँ, सुनो। सात प्रकार के अन्नों को लेकर उसमें दूध का सम्मिश्रण करें। साथ ही मुझे मधुक और उदुम्बर आदि के शाक भी प्रिय हैं। माधवी, अब मेरे योग्य जो धान्य है उन्हें कहता हूँ। अच्छे गंध से युक्त धर्म चिल्लिक नामक शाक और लाल धान का चावल तथा अन्य उत्तम स्वादिष्ट चावल मुझे प्रिय हैं। उत्तम कुमकुम और मधु भी मुझे प्रिय है।
अमोदा, शिवसुंदरी, शिरीष और आकुल संज्ञक धान के चावल भी मेरे लिए उपयुक्त हैं। यव से बने अनेक प्रकार के अन्न तथा शाक भी मेरे पूजन में उपयुक्त होते हैं। मूंग, उड़द, तिल, कंगुनी, कुल्थी, गेहूँ, सावा, ये सभी मुझे प्रिय हैं। जब ब्रह्म यज्ञ विस्तृत रूप से चल रहा हो, वेद के पारगामी विद्वान यज्ञ करा रहे हों, उसमें मेरी प्रसन्नता के लिए ये वस्तुएँ मुझे अर्पण करनी चाहिए। यज्ञ में बकरी, भैंस आदि पशुओं का दूध, दही और घृत सरथा निषिद्ध है। मुझसे संबंध रखने वाले कर्मों से जो वस्तुएँ योग्य हैं, वे मैंने बतला दिया। मेरे भक्तों को सुख पहुँचाने वाले उक्त पदार्थ भोज्य और कल्याणप्रद हैं। जिसे उत्तम सिद्धि पाने की इच्छा हो, उसे इस प्रकार मेरे यजन करना चाहिए। इस विधि से जो यजन करेंगे, वे कर्म में कुशल पुरुष मेरी परम भक्ति पाने के पूर्ण अधिकारी होंगे। भगवान वरा कहते हैं सुंदरे, मेरा उपासक इंद्रियों को वश में रखकर जो कुछ अन्न उपलब्ध हो उसे ग्रहण करे। मैं नीचे ऊपर इधर उधर दिशाओं और विदिशाओं में तथा सभी जीवों में सर्वत्र विराजमान हूँ। अतः जिसे परम गति पाने की इच्छा हो, उसे चाहिए कि सब प्रकार से सभी प्राणियों को मेरा ही रूप जानकर उनकी वंदना करे। प्रातःकाल एक अंजलि जल लेकर पूर्व की ओर मुख कर कर मेरी उपासना करनी चाहिए। ओम नमो नारायणाय, ये मंत्र जपना चाहिए। उसे ये भावना करनी चाहिए कि संपूर्ण संसार में जो श्रेष्ठ है, जिनकी ईशान संज्ञा है, जो आदि पुरुष हैं, जो स्वभावता ही कृपालु हैं, उन भगवान नारायण का हम संसार से अपने उद्धार के लिए यजन करते हैं। इसके बाद पश्चिम अभिमुख होकर फिर अंजलि भर हाथ जल हाथ में ले, साथ ही द्वादशाक्षर वासुदेव मंत्र पढ़कर इस मंत्र का उच्चारण करे। भगवान, आप जिस प्रकार सर्वप्रथम संसार की सृष्टि करने वाले हैं, पुराण पुरुष हैं और परम विभूति हैं, वैसे ही आप आदि पुरुष के अनेक रूप भी हैं। आपका संकल्प कभी विफल नहीं होता। इस प्रकार अनंत रूप से विराजने वाले आप प्रभु को मैं नमस्कार करता हूँ। इसके बाद उसी समय से पुनः एक अंजलि जल हाथ में ले और उत्तर की ओर मुख करके खड़े हो जाएँ। ओम नमो नारायणाय कहकर इस मंत्र का उच्चारण करें, जो परम दिव्य प्राण पुरुष है। आदि मध्य और अंत में जिनकी सत्ता काम करती है, जिनके अनंत रूप हैं, जो संसार को उत्पन्न करते तथा जो शांत स्वरूप हैं, संसार से मुक्त करने के लिए जो अद्वितीय पुरुष हैं, उन जगत श्रेष्ठा प्रभु का हम ये जन करते हैं। इसके पश्चात उसी समय से दक्षिण अभिमुख होकर ओम नमो पुरुषोत्तमाय ये मंत्र पढ़कर ऐसी धारणा करनी चाहिए कि जो यज्ञ पुरुष हैं एवं जिनके अनंत रूप हैं, सत्य और रित जिनकी अनादि काल से संज्ञाएँ हैं, जो अनादि स्वरूप काल हैं तथा समय अनुसार विभिन्न रूप धारण करते हैं, उन प्रभु को संसार से मुक्त होने के लिए हम भजते हैं। तंत्र काष्ठ की भांति अपने शरीर को निश्चल बनाकर, इंद्रियों को वश में करते हुए, मन को भगवान जी में लगाकर इस प्रकार धारणा करें कि भगवान सूर्य और चंद्रमा आपके नेत्र हैं, कमल के समान आपकी आँखें हैं, जगत में आपकी प्रधानता है, आप लोक के स्वामी हैं, तीनों लोकों से उद्धार करना आपका स्वभाव है, ऐसे सोमरस पीने वाले आप प्रभु का हम यजन करते हैं। यदि उत्तम गति पाने की इच्छा हो तो साधक को तीनों संध्याओं में बुद्धि, मुक्त, युक्ति और मति की सहायता लेकर इसी प्रकार से मेरी उपासना करनी चाहिए। ये प्रसंग गोपनीयों में परम गोपनीय, योगों की परम निधि, सांख्यों का परम तत्व और कर्मों में उत्तम कर्म है। मूर्ख, कृपन और दुष्ट व्यक्ति को इसका उपदेश नहीं करना चाहिए। किंतु जो दीक्षित, उत्तम शिष्य एवं दृढ़व्रती है, उसे ही इसे बताना उचित है। मुझे विष्णु के मुखारविंद से निकला हुआ ये गोह तत्व मरण काल उपस्थित होने पर भी बुद्धि में धारण करने योग्य है, इसे कभी विस्मृत नहीं करना चाहिए। जो प्रातःकाल उठकर सदा इसका पाठ करता है, वह दृढ़व्रती पुरुष मेरे लोक में स्थान पाने का अधिकारी है। इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं करना चाहिए। इस प्रकार जो व्यक्ति तीनों संध्या में कर्म का संपादन करता है, वह हीन योनियों में कभी नहीं पड़ता।